So hello everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. इस वीडियो में करेंगे इंडियन नेवी Agniveer एमआर के लिए full length practice set number चार। हूबहू जिस तरीके का आपके एग्जाम में आएगा वैसे ही पेपर तैयार किए हैं। तीन पेपर आपको करवा दिया है, जिन जिन लोगों ने नहीं किया डिस्क्रिप्शन पर चेक करिए, आपको लिंक मिल जाएगा। सेक्शन वन में आपके पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे और सेक्शन सेकंड में भी आपके पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे। टोटल पचास क्वेश्चन का पेपर होगा, जिसके लिए तीस मिनट आपको एग्जाम में टाइम दिया जाएगा। जो पेपर का लैंग्वेज होगा हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज होगा। तो आज के इस वीडियो का, इस पेपर का जो टारगेट रहेगा वो चालीस प्लस का रहेगा। अगर आप चैनल पर न्यू आए हो, पहली बार आए हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम पेपर स्टार्ट करते हैं, सॉल्व करिएगा सभी लोग पूरा पेपर। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा पूछा गया है, जापान की मुद्रा क्या है, what is the currency of Japan. तो एक क्वेश्चन आपका करेंसी से आता है, युआन, येन, लीरा, दिनार, तो उसका आंसर आपको बताना है। तो जापान की मुद्रा, I think अगर आपने ऑप्शन नंबर बी सेलेक्ट किया है तो आपका जो जवाब है सही है। जापान की जो करेंसी है वो है येन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गदर पार्टी का संगठन करता थे, who was the organiser of Ghadar party, C R Das, V D Savarkar, Chandrashekhar Azad या फिर लाला हरदयाल। तो क्वेश्चन नंबर दूसरे का आंसर करिएगा सभी लोग, गदर पार्टी के जो संगठन करता थे वो कौन थे। तो अगर आप ऑप्शन नंबर डी सेलेक्ट कर रहे हैं कि लाला हरदयाल थे तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे। कांग्रेस के प्रथम, who was the first British, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष पूछा गया है, first British president of Indian National Congress, George Yule, O U Hume, Salisbury, Wedderburn. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर करिए सभी लोग। अगर आप ऑप्शन नंबर बी सेलेक्ट करें तो आपका जो जवाब है वो गलत है। कांग्रेस के जो पहले आपके अंग्रेज अध्यक्ष थे वो थे George Yule, option number A right answer होगा। एक क्वेश्चन आता है, कांग्रेस की स्थापना किसने करी, तो ए ओ ह्यूम ने करी थी, बी नंबर राइट आंसर होगा। ये पूछा जाता है कब करी थी, तो अठारह सौ पचासी में करी थी। इसके जो पहले अध्यक्ष थे आपके भारतीय अध्यक्ष थे वो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। यहाँ आपसे क्या पूछा गया था, अंग्रेज अध्यक्ष थे, तो वो थे जॉर्ज यूले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, who is called the Magna Carta of Indian education, Sadler commission, Wardha plan, Wood dispatch या फिर इंटर कमीशन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर करेंगे सभी लोग, भारतीय शिक्षा का जो मैग्ना कार्टा है वो किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है वुड डिस्पैच को। ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, आकार के अनुसार आपको बताना है सौरमंडल के ग्रहों का अवरोही क्रम आपको बताना है। The decreasing order to the size of the planet is. तो आपको इन सभी को पढ़ना है और इसके बाद आंसर बताना है। मैं डायरेक्ट आंसर आपको बता रहा हूँ कि आकार के आधार पे अवरोही क्रम में, मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो देखिए आपका बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये आपके स्टार्टिंग हो गया बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। इसके बाद आता है बृहस्पति। तो जो बृहस्पति से स्टार्ट होते हैं वो आपको पहले लेने हैं, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ये चार ऑप्शन नंबर ये आपको दिख रहा है। और इसके बाद आपको पृथ्वी लिखना है, फिर शुक्र लिखना है, फिर मंगल और एवं बुध। तो ये आपका अवरोही क्रम हो गया। तो ए नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? Which is the longest day of the year in southern hemisphere? 21 June, 23 सितंबर, 21 मार्च, 22 दिसंबर। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ का आंसर करिए। दक्षिणी गोलार्ध में जो सबसे लंबा दिन होता है वो होता है 22 दिसंबर। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए दक्षिण की जगह पे अगर उत्तरी गोलार्ध पूछा जाए तो उत्तरी गोलार्ध में जो सबसे लंबा दिन होता है वो होता है 21 जून को। तो ये भी एग्जाम में आया है, याद रखिएगा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है रात दिन बराबर कब होते हैं, तो 21 मार्च और 23 सितंबर को रात व दिन बराबर होते हैं। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, वर्तमान में हरियाणा के उप मुख्यमंत्री कौन है? Who is the present deputy chief minister of Haryana? Manohar Lal Khattar, Dushyant Chautala, Naina Chautala या फिर भूपेंद्र हुड्डा। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, इंपॉर्टेंट है, हरियाणा के उप उप मुख्यमंत्री पूछा गया है। तो इस समय है आपके दुष्यंत चौटाला। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वर्तमान में इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, किसको सात पर्वतों का नगर कहा जाता है? Which is called city of seven mountains? London को, रोम को, वॉशिंगटन को या फिर सैन फ्रांसिस्को को, फ्रांसिस्को को। तो एट्थ नंबर क्वेश्चन है, सात पर्वतों का नगर कहा जाता है रोम को। तो ऑप्शन नंबर बी अगर आप सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, कौन सा देश हजार झीलों की भूमि कहलाता है? Which country is called the land of thousand lakes? Norway, Finland, Venice या फिर तुर्की। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर करिए सभी लोग। कौन सा देश हजार झीलों के भूमि? फिनलैंड अगर आप सेलेक्ट करें ऑप्शन नंबर बी तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। टेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, तेलंगाना के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? Who is the current chief minister of Telangana state? K C Rao, Pramod Sawant, Ashok Gehlot या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर करिए, तेलंगाना के जो वर्तमान चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं आपके के सी राव। तो ऑप्शन नंबर ए अगर आपने सेलेक्ट किया है तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत में पहली बार जनगणना किसके कार्यकाल में संपन्न हुई थी? During whose period the first census was held in India? Lord Lytton, Ripon, Mayo या फिर नॉर्थ ब्रुक। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारत में जो पहली जनगणना है पहली बार वो किसके कार्यकाल में संपन्न हुई थी? तो वो हुई थी लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। और कब हुई थी ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि पहली जो जनगणना है तो वो हुई थी अठारह बहत्तर में। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थान है। The place of confluence of the Western Ghats and Eastern Ghats mountains. Palani पहाड़ी, नीलगिरी पहाड़ी, अन्नामलाई पहाड़ी या फिर सेवराय पहाड़ी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, इंपॉर्टेंट है, आंसर करिए। पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का जो सम्मिलन है उसको कहा जाता है नीलगिरी पहाड़ी। ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। थर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन है, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? Lonar lake is situated in which state? Odisha में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या फिर आंध्र प्रदेश में। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर करिए सभी लोग। लोनार जो झील है ये आपका महाराष्ट्र में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी सिलेक्ट किया आपने तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, सीआरपीएफ की स्थापना काफ़ी बार एग्जाम में पूछी गई है। When was the CRPF establish? उन्नीस सौ चालीस में, अड़तीस में, उनतालीस में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर करेंगे सभी लोग। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, नाइनटीन थर्टी नाइन। एग्जैक्ट सेवनटीन्थ कोई महीना था, याद नहीं है। तो उन्नीस सौ उनतालीस में सीआरपीएफ की स्थापना हुई थी और सीआरपीएफ का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो कमेंट बॉक्स में सभी लोग फुल फॉर्म लिखिएगा। बहुत आसान है और आ, आसानी से याद हो जाता है। तो जिन लोगों को सीआरपीएफ का फुल फॉर्म नहीं याद है कमेंट बॉक्स में चेक करके याद कर लेना। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? When is the international human rights day observed? चौबीस अक्टूबर, चार जुलाई, आठ अगस्त, दस दिसंबर। तो देखिए दिवस से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा और गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे रिलेटेड मैंने पचास मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए हैं। अगर आपने नहीं किया है तो चेक कर लेना, आप चैनल पर वीडियो मिल जाएगी। तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष ये मनाया जाता है दस दिसंबर को। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? Where is the headquarter of United Nations Organisation? Hague में है, जिनेवा में है, पेरिस में है, फिर न्यूयॉर्क में है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर करिए सभी लोग। तो संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ का जो मुख्यालय हेडक्वार्टर है वो आपका न्यूयॉर्क में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का वो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूएनओ की जो स्थापना पूछा जाता है तो यूएनओ की जो स्थापना है वो चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुई थी। तो एग्जाम में काफ़ी बार ये आया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए सेवनटीन्थ नंबर, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्तीय आयोग के गठन का प्रावधान है? Which article of the constitution deals with the formation of the finance commission? अनुच्छेद दो सौ उनचास, दो सौ अस्सी, तीन सौ अड़सठ, दो सौ सत्तर। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ का आंसर करेंगे सभी लोग।
किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद 280 के अंतर्गत। तो ऑप्शन नंबर बी जिन्होंने सेलेक्ट किया उनका जवाब एकदम सही है। सेवनटीन के बाद एटीन्थ नंबर, भारत का यहाँ पे सबसे लंबा बांध पूछा गया, लॉन्गेस्ट डैम इन इंडिया is. तो भाखड़ा बांध, नागा सागर, नागार्जुन सागर बांध, हीराकुंड बांध या फिर कोशी बांध। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का आंसर करिए चलो सभी लोग। भारत का जो सबसे लंबा बांध है वो कौन सा है? तो हीराकुंड जो बांध है ये भारत का सबसे लंबा बांध है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, गरबा लोक नृत्य किस राज्य का है? Garba is the folk dance of which state? Rajasthan, Manipur, Gujarat या फिर असम। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर करिए। गरबा आपका किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ऑलमोस्ट सभी का जो आंसर होगा वो सही होगा, गुजरात। अगर आपने सी सेलेक्ट किया है तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। गुजरात का एक और प्रसिद्ध नृत्य है डांडिया, तो वो भी एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए यहाँ पे राजस्थान ऑप्शन है, तो राजस्थान का एक प्रमुख नृत्य है घूमर, ये भी एग्जाम में आया हुआ है। इसके अलावा अगर मैं मणिपुर की बात करूँ तो मणिपुर का एक प्रमुख नृत्य है मणिपुरी, तो ये भी एग्जाम में पूछा गया है। और बाकी असम की अगर बात करूँ तो असम का एक प्रमुख नृत्य है जो कि है आपका बिहू। ठीक है, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखें, डीआरडीओ का पूर्ण रूप, एक फुल फॉर्म या दो फुल फॉर्म आपके एग्जाम में फिक्स है कि आएगा ही आएगा, और ये भी गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि इससे रिलेटेड मैंने सौ क्वेश्चन आपको करवा दिया, उसी के अंदर से आएगा। तो ये वाली वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी या फिर चैनल पे चेक कर लेना। तो डीआरडीओ का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है defence research and development organisation. Option number जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखिए, कौन सुमेलित नहीं है? Which is not matched. Santosh trophy of football, Duleep trophy cricket, Durand cup hockey और आगा खां कप आपका हॉकी। ये चार ऑप्शन है, बताइए। तो देखिए ऑप्शन नंबर जो सी है ये आपका सुमेलित नहीं है क्योंकि डूरंड कप जो है ये हॉकी का नहीं है, ये आपका फुटबॉल का है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन है, कौन सुमेलित नहीं है? Which is not matched. जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री, इंकलाब जिंदाबाद सरदार भगत सिंह, करो या मरो महात्मा गांधी, भारतीय भारत भारतीयों के लिए ये विवेकानंद। तो इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है आपको बताना, आंसर करिए। तो देखिए डी नंबर जो है भारत भारतीयों के लिए, तो ये जो है ये गलत है, ये विवेकानंद ने नहीं कहा था, ये कहा था स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, कथक कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? Kathak is the classical dance of which state? Uttar Bharat का, केरल का, आंध्र प्रदेश का है, फिर तमिलनाडु का। तो ट्वेंटी थ्री का बताइए कथक कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये है आपका उत्तर भारत, नॉर्थ इंडिया के एक प्रमुख नृत्य है आपका शास्त्रीय नृत्य कथक, तो ए नंबर राइट आंसर होगा। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, सबसे बड़ा नागरिक पुरस्कार कौन सा है? Which is the highest civilian award? Padma Bhushan, Padmashri, Bharat Ratna या फिर पद्म विभूषण। तो ट्वेंटी फोर का आंसर करिए सभी लोग, सबसे बड़ा नागरिक जो पुरस्कार है वो है भारत रत्न। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
लास्ट क्वेश्चन हमारे सेक्शन फर्स्ट का, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? How many high courts are there in India? अठारह हैं, इक्कीस हैं, पच्चीस हैं, अट्ठाईस हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ का आंसर करिए। भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? टोटल ट्वेंटी फाइव हैं। तो सी नंबर अगर आपने सेलेक्ट किया है तो आपका जो जवाब है वो एकदम सही है। चलिए पहला सेक्शन यहाँ पे कंप्लीट हुआ। तो सभी लोग कमेंट करिए पहले सेक्शन में आपके पच्चीस में से कितने आए। तो ऐसे लिखना आपके कि सेक्शन फर्स्ट या फिर जीके लिख देना, पच्चीस में से बीस जितने भी आए हुए हैं आप इस तरीके से कमेंट में लिखिए। सेक्शन वाइज लिखा करिए जिससे पता चलेगा आपको भी सेक्शन वाइज कितना तैयार है आपका, किस सेक्शन में कितना टाइम ले रहे हो, किस सेक्शन में कितने क्वेश्चन आप सही कर रहे हो। चलिए अगला सेक्शन देखते हैं जिसमें पहला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स होगा, जो कि आपका साइंस का क्वेश्चन होगा। तो साइंस का क्वेश्चन है, एक किलो वाट को जूल में व्यक्त किया जाएगा। एक kilo watt is expressed in joule as three point six into ten to power four, ten to power five, ten to power six या फिर ten to power seven joule. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का आंसर करेंगे सभी लोग। राइट आंसर इसका हो जाएगा three point six into ten to power six joule होता है एक किलो वाट घंटा के बराबर। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब देखिए मैं आप बता देता हूँ आज आपको कि एक किलो वाट घंटा बराबर three point six into ten to power six joule कैसे होता है। तो देखिए एक किलो वाट घंटा मतलब एक किलो वाट इंटू एक घंटा ये होता है। तो एक किलो वाट को अगर वाट में बदलोगे तो हज़ार वाट होगा और एक घंटा को अगर सेकेंड में बदलोगे तो छत्तीस सौ सेकेंड होगा। अब इसका आपस में गुणा करोगे तो छत्तीस हो जाएगा इंटू टेन टू पावर यहाँ पे फाइव आ जाएगा, तीन ये और दो आपके ये। अब अगर दशमलव इधर लगाओगे आप थ्री पॉइंट सिक्स ऐसे कर दोगे तो फिर इसमें घात एक और बढ़ जाएगी, ठीक है। ये कितना हो जाएगा three point six into ten to power six watt second. ये जो वाट सेकेंड है यही आपका जूल के बराबर होता है। तो three point six into ten to power minus sorry ten to power plus का सिक्स यहाँ पे जूल हो जाएगा। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ट्वेंटी सेवन्थ नंबर क्वेश्चन है, रॉकेट किस संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? Rocket works on the principle of conservation, मोमे मास, एनर्जी, मोमेंटम या फिर नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का आंसर करिए। तो रॉकेट आपका जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग ऊंचाई मापने के लिए किया जाता है? Which of the following is used in measuring altitudes? तो बैरोमीटर का, प्लेन मीटर का, अल्टीमीटर का या फिर हाइड्रोमीटर का। तो इन सभी मीटर के बारे में बताया, जैसे बैरोमीटर के बारे में भी मैंने आपको एक बताया हुआ है, हाइड्रोमीटर के बारे में भी बताया है। तो इनमें से जो आपका ऊंचाई मापने के लिए यूज़ किया जाता है वो अल्टीमीटर यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्वेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, Twenty ninth number question है, चमगादड़ रात में दूर से ही अपने शिकार के बारे में क्या उत्सर्जित करके जान लेते हैं। Bats can know about their prey at a distance even in the night by emitting. अवरक्त प्रकाश या फिर पराबैंगनी प्रकाश अपने शरीर से रसायन उत्सर्जित करते हैं या फिर पराश्रव्य ध्वनि उत्सर्जित करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है। तो चमगादड़ जो होता है रात में पराश्रव्य जो ध्वनि होता है ये उत्पन्न करता है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का वो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, हीरा किसके कारण चमकता है? डायमंड साइंस ड्यू टू परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया और कई बार मैंने आपको पढ़ाया भी है। तो हीरा किसके कारण? ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण चमकता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण। तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, ऑक्सीजन के समस्थानिक होते हैं। How many types of isotopes oxygen है? तो आइसोजन के समस्थानिक तीन, एक, दो या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का आंसर करिए सभी लोग। राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन के जो समस्थानिक होते हैं वो तीन होते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो right answer. Thirty two number question है, गुरुत्वाकर्षण के नियम के खोजकर्ता थे। Who was the inventor of gravitational laws? Edison, Newton, Faraday या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का आंसर करिए। तो गुरुत्वाकर्षण नियम के जो खोजकर्ता थे वो थे न्यूटन। तो ऑप्शन नंबर बी जो लोग सेलेक्ट कर रहे हैं उनका जवाब एकदम सही है। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, इमली बनाता है टैमराइंड प्रोड्यूस, क्या citric acid, oxalic acid, tartaric acid या फिर लैक्टिक एसिड। तो इमली क्या बनाता है? तो इमली बनाता है आपका टार्टरिक एसिड। तो ऑप्शन नंबर जो सी आपको दिख रहा है टार्टरिक एसिड, टार्टरिक अम्ल, ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। थर्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, किसी उपग्रह या अंतरिक्ष यान में भारहीनता का अनुभव होता है, feeling of weightlessness in a satellite और स्पेसशिप is due to, जड़त्व के अभाव में, गुरुत्व के अभाव में, त्वरित बल के अभाव में या फिर अंतरिक्ष यात्री स्वतंत्रपूर्वक गिरने पर। तो थर्टी फोर पढ़िए, समझिए और आंसर करिए। किसी उपग्रह या अंतरिक्ष यान में भारहीनता का अनुभव तब होता है जब अंतरिक्ष यान के स्वतंत्रतापूर्वक गिरने पर। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आप इसको इस तरीके से भी समझ सकते हैं, जब लिफ्ट लिफ्ट आपकी स्वतंत्रतापूर्वक नीचे गिरती है तब हमें भारहीनता का अनुभव होता है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है। Thirty fifth number question, spirit का रासायनिक नाम, which is chemical name of spirit, methyl alcohol, ethanoyl alco ethanoic alcohol, phenol या फिर मेथाइल एमीन। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, इंपॉर्टेंट है, आंसर करिए। स्प्रिट का जो रासायनिक नाम होता है गाइस वो होता है आपका मेथाइल एल्कोहल। ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे रासायनिक नाम पूछा गया, अगर आपसे रासायनिक सूत्र पूछ लिया जाता तो वो भी आप एग्जाम में याद रखिए, एग्जाम में पूछा जा सकता है। C S three O H, C S three O H methyl alcohol, ये होता है आपका स्प्रिट या फिर मेथाइल एल्कोहल का सूत्र। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन, कौन सा विटामिन राइबोफ्लेविन कहलाता है? देखिए बहुत बार ये पूछा गया एग्जाम में, एक टेकोफेरॉल विटामिन है वो भी पूछा जाता है। तो which vitamin is known as riboflavin, vitamin A, B two, C और के। तो इनमें से किसी का रासायनिक नाम है राइबोफ्लेविन। तो ये विटामिन बी टू का रासायनिक नाम है और काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ है, इसलिए मैंने रख दिया है। बी नंबर राइट आंसर होगा। थर्टी सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, अफीम जो होता है पौधे से प्राप्त एक उत्पाद है जो बनता है। Opium is a plant product obtained from, सूखे पत्तों से, शुष्क क्षीर से जिसे लेटेक्स कहते हैं, ड्राइड लेटेक्स, और जड़ों से या फिर तने की छाल से। तो देखिए जो अफीम होता है ये आपका लेटेक्स से लेटेक्स से लेटेक्स से आपका बनाया जाता है, आपका अफीम जो होता है प्राप्त होता है, और वो भी लेटेक्स कैसा, ड्राइड, शुष्क। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन थर्टी एट, इनमें से किसे मानव शरीर का मास्टर अंतःस्रावी ग्रंथ कहते हैं? अंतःस्रावी, which is known as the master endocrine gland of human body. So thymus ग्रंथि, तिल्ली, पीयूष ग्रंथि या फिर थायराइड ग्रंथि। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, मानव शरीर का जो मास्टर अंतःस्रावी ग्रंथि है वो है आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसे हिंदी में पीयूष ग्रंथि कहते हैं। तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। थर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, संक्रमण लोगों के लिए उत्तरदायी एजेंट कहलाते हैं। Agents in infectious disease responsible are called, रोगाणु, कोशिका, जीवाणु या फिर कीटाणु। तो संक्रमण रोगों के लिए जो उत्तरदायी एजेंट है वो आपके जम्स होते हैं, जिन्हें हिंदी में रोगाणु कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी नाइन के बाद फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, जड़ों द्वारा अवशोषित खनिज पत्तों तक पहुंचते हैं। Minerals absorbed by root move to the leaf through, xylem के माध्यम से, फ्लोएम के माध्यम से, कोशिका नलिकाओं द्वारा या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, जड़ों द्वारा अवशोषित जो खनिज होता है ये पत्तों तक कैसे पहुंचता है? ये पहुंचता है जाइलम के द्वारा पहुंचता है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। तो यहाँ से हमारा साइंस ख़त्म होता है। जीके के पच्चीस में से आपने कितने किए कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके बाद साइंस में से आपने पंद्रह में से कितने किए अब आप बताइए। अब मैथ के हम आपको करवाएंगे दस क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन है, मैं अपने तरीके से मैथ करवाऊंगा आसानी से, पूरा पेज नहीं भरूंगा। पाँच हज़ार रुपये की मासिक आय में से एक व्यक्ति एक हज़ार रुपये प्रति महीने बचाता है। अब उसकी आय में से बचत का प्रतिशत आपको बताना है। तो देखिए वो कितना बचाता है, डायरेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ, दुनिया का बाकी मुझे मैथ ना पढ़ाता हूँ ना मुझे इतना लेंदी समझ आएगा। एक हज़ार रुपये बचाता है, कितने में से? पाँच हज़ार में आपको बताता है।
इंटू हंड्रेड और परसेंट लगा दो। अब ये तीन जीरो से तीन जीरो गया, पाँच से इसको काटोगे सौ तो बीस बार जाएगा, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे निकल के, बीस परसेंट निकल के आ जाएगा। तो बस एग्जाम में आपको ऐसे ही करना है, क्योंकि टाइम आपको सिर्फ तीस मिनट मिलेगा इन पचास क्वेश्चन के लिए। तो सी नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। देखिए, एक विद्यार्थी को पास होने के लिए चालीस परसेंट अंक चाहिए, उसने एक सौ अठहत्तर अंक प्राप्त किए और बाईस अंक से वो फेल हो गया है। अब अधिकतम अंक आपको बताना है कि अधिकतम अंक कितना है। तो पहले आप ये समझिए कि एक सौ अठहत्तर अंक प्राप्त किए और बाईस अंक से वो फेल हो गया, तो आप इसको पास कर दीजिए, ठीक है। तो पास करने के लिए कितना चाहिए, चालीस परसेंट, और नंबर कितने मिले उसको, एक सौ अठहत्तर मिले, और कितने से फेल हुआ, बाईस से, तो बाईस इसमें हमने जोड़ दिया, तो इससे क्या हुआ कि वो पास हो गया। एक सौ अठहत्तर में बाईस जोड़ोगे तो यहाँ पे दो सौ आ जाएगा, तो दो सौ नंबर में यहाँ पे वो पास हो गया। अब देखिए सीधा सीधा आप निकालना चाहो तो ऐसे निकाल सकते हो, चालीस परसेंट यहाँ पे दो सौ है तो अस्सी परसेंट चार सौ हो जाएगा, और सौ परसेंट यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया, अधिकतम अंक कितना होगा, तो सौ परसेंट आपका पाँच सौ हो जाएगा। या फिर आप इसको काट दीजिए, चालीस से आप इसको काटोगे तो ये कितनी बार जाएगा, आ, चार से काटो पचास बार, चालीस से काटो चार पंचे बीस, चालीस से नहीं, अब चार से काटो तो ये आपका दस परसेंट और ये आपका पचास हो गया। अब देखिए दस परसेंट पचास है तो सौ परसेंट कितना हो जाएगा, सौ परसेंट यहाँ पे पाँच सौ हो जाएगा। डायरेक्ट भी मैंने आपको बताया कि चालीस यहाँ पे हमने निकाला कितना, दो सौ, तो चालीस का दुगना अस्सी परसेंट आठ सौ हो गया, और बीस परसेंट और उसमें सौ हुआ इसका, तो सीधा हम यहाँ से ऐसे दस परसेंट निकाल सकते हैं पचास। अब दस परसेंट निकाल लिया तो सौ परसेंट कितना हो गया, पाँच सौ हो गया। तो बी नंबर इस क्वेश्चन का पाँच सौ राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन देखिए, कोई धनराशि साधारण ब्याज पर उधार दिए जाने पर पाँच वर्ष में स्वयं की दुगनी हो जाती है। देखिए क्या हो जाती है, पाँच वर्ष में दुगनी। अब वार्षिक ब्याज की दर आपको बतानी है। देखिए समझिए, सीधा सीधा समझ आ रहा है कि पाँच वर्ष में दुगनी हो रही है, ठीक है, तो सीधा सीधा ऐसे समझ आ रहा है कि बीस परसेंट, लेकिन अगर सॉल्व करेंगे तो कैसे, तो देखिए कोई धनराशि है, ये धनराशि है, अब ये आपकी दुगनी हो रही है, ठीक है, कितने में, पाँच वर्ष में हो रही है, ठीक है। तो अब यहाँ से अगर आप इसका वो निकालोगे जो गैप है कि कितना दर, कितना इसको ब्याज मिल रहा है, तो कितना मिल रहा है एक, जिसे इंग्लिश में सिंपल इंटरेस्ट साधारण ब्याज कहते हैं, एक हो जाएगा, ठीक है। तो साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, एस आई बराबर P R T upon hundred होता है। तो एस आई एक है आपका, पी कितना है, पी आपका एक है क्योंकि एक से दो हो रहा है, आर आपको निकालना है, ठीक है, और टी आपका यहाँ पे पाँच दिया है, इंटू हंड्रेड हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करो, अब इसको सॉल्व करोगे बीस आएगा, इसका गुणा करोगे एक आएगा और इसको उधर ले जाओ एक हो जाएगा। तो आर बराबर यहाँ पे कितना निकल के आ गया, बीस परसेंट। डायरेक्ट भी पढ़ने से ही समझ आ रहा था कि कोई धनराशि है वो दोगुनी हो रही है अगर पाँच वर्ष में, पाँच वर्ष में दोगुनी हो रही है मतलब बीस परसेंट उसको हर साल वार्षिक ब्याज मिल रहा है। तो बी नंबर राइट आंसर होगा। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, यदि कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्ष में आठ हज़ार आठ सौ बीस हो जाती है। अब देखिए तीन वर्ष में उतनी है और चार वर्ष में नौ हज़ार दो सौ इकसठ हो जाता है। तो आपको बताना है ब्याज की जो वार्षिक प्रतिशत दर है वो कितनी है। तो समझिए, बड़ी आसानी से समझाऊंगा। ये आपका पैसा है और ये तीन साल में आठ हज़ार आठ सौ बीस हो जाता है, ठीक है, और ये तीन साल में होता है, ठीक, और ये एक साल में कौन, ये वाला धन जो है ये एक साल में कितना हो जाता है, नौ हज़ार दो सौ इकसठ। वैसे टोटल चार साल में इतना हो रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ से अगर देखें तो एक साल में, तो एक साल में नौ हज़ार दो सौ इकसठ हो जाता है। अब देखिए एक साल में आप रेट निकाल लो, तो एक साल में जो रेट है वो आर बराबर, इसको पहले घटा लो, नौ हज़ार दो सौ इकसठ में आठ हज़ार दो सौ बीस जब घटाओगे तो ये आएगा चार सौ इकतालीस। अब ये चार सौ इकतालीस एक साल का निकल के आया कितने में, आठ हज़ार आठ सौ बीस में, तो आठ हज़ार आठ सौ बीस नीचे इंटू हंड्रेड कर दो और बाहर आपका प्रतिशत लगा दो। जीरो से जीरो कट करो, चार से इसको पूरा कट कर दो, चार सौ इकतालीस से दो बार जाएगा और दो से इसको कट करो पाँच आएगा केवल। तो आर बराबर यहाँ पे पाँच प्रतिशत निकल के आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो यहाँ पे राइट आंसर होगा। फोर्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, छः आदमी या नौ औरत किसी काम को आठ दिनों में करते हैं। अब उसी काम को आठ आदमी और नौ बारह औरतें कितने दिनों में करेंगी। तो इसके लिए देखो मेरे पास जो तरीका है मैं आपको बताता हूँ। डेज ऊपर लिख दो सबसे पहले और इसके बाद नीचे आपका एंड जो दिया हुआ है और और का आपको रेशियो निकाल देना है। तो डेज यहाँ पे कितने, आठ दिन में, और एंड, एंड मतलब एंड के पहले ये देखिए आदमी कितने हैं, आठ हैं, तो यहाँ पे आठ हो जाएगा। और यहाँ पे एंड और के पहले जो आदमी है वो कितने हैं, छः हैं, ठीक है। अब इसी में आपके और औरत, औरत भी हैं, तो औरतें जो हैं वो एंड के पहले कितनी हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो आठ मैन एंड बारह वोमेन, तो बारह वोमन है और और मैन कितनी वोमन है, नौ, ऐसे हो जाएगा। अब इसको देखो सॉल्व करोगे, नौ से तीन से काटोगे, तीन चौको बारह और तीन त्रिका नौ, इसको काटो दो से चार और ये दो से काटो तीन। अब देखिए ये चार है, ये चार है, अच्छा एक स्टेप और बढ़ा देता हूँ, समझ लीजिए ये ऐसे है, अब ये इतना आया चार प्लस चार, ये तीन है और ये तीन है। तो अब देखिए नीचे की ये बराबर है तो ऊपर ऊपर जुड़ जाएगा, तो ये कितना आएगा चार चार आठ बटे तीन, तो आठ से आठ कट जाएगा, तीन ऊपर चला जाएगा, तो आंसर जो है वो सिर्फ तीन बचेगा। तो तीन दिन में जो काम है वो अपना ये कर लेंगे। तो ऑप्शन नंबर जो आ, सी एस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी छत्तीस किलोमीटर घंटा घंटा की चाल से चल रही है, वह खंबे को पच्चीस सेकेंड में पार कर जाए तो उसकी लंबाई आपको बतानी है। ये भी देखिए कितना आसान है, लंबाई आपको बतानी है। तो लंबाई एल बराबर क्या होगा, लंबाई एल बराबर आपका हो जाएगा दूरी इंटू चाल, नहीं दूरी इंटू समय, एल बराबर दूरी इंटू समय। तो दूरी है आपका छत्तीस, तो बस यही खेल है, छत्तीस किलोमीटर पर घंटा दिया है तो इसको किलोमीटर पर घंटा से मीटर पर सेकंड बदलना है, तो पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे, क्योंकि पच्चीस जो है ये आपका समय जो है सेकंड में दिया हुआ है। तो अब अठारह से इसको काटोगे तो अठारह दूना छत्तीस, ये पाँच दूना कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, तो एल बराबर आपका ढाई सौ मीटर यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर होगा। फोर्टी सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा आठ सेंटीमीटर है, अब इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है। समबाहु का मतलब होता है जिसकी तीनों भुजाएं यहाँ पे बराबर हों, तो तीनों भुजाएं ये है ए ए ए, ये तीनों भुजाएं बराबर है। तो जब ऐसा कोई समबाहु त्रिभुज होता है तो उसका जो क्षेत्रफल होता है वो डेल्टा बराबर A square root three by four होता है। अब यहाँ पे ए की वैल्यू दिया हुआ है कि कितना है, यहाँ पे आठ सेंटीमीटर हुआ है, तो जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, आठ का स्क्वायर यहाँ पे चौंसठ हो जाएगा, यहाँ पे रूट थ्री हो जाएगा और नीचे फोर, तो इसको कट करोगे तो सोलह आएगा, तो सोलह रूट थ्री इसका आंसर आ जाएगा, सोलह रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इस क्वेश्चन का वो यहाँ पे राइट आंसर होगा। फोर्टी एट्थ नंबर क्वेश्चन, एक वृत्त और वर्ग का परिमाप समान है, वृत्त के क्षेत्रफल और उसके वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा, ये आपसे पूछा गया। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप कर लेना, आंसर जो है बता देना। अच्छा ठीक है, मैं कर देता हूँ, थोड़ा लेंदी है इसलिए मैं टाल रहा हूँ इसको। चलो, एक वृत्त और वर्ग का परिमाप समान है, तो पहले एक वृत्त हो गया ये, ठीक, और एक ये आपका वर्ग हो गया। इसकी जो रेडियस है वो आर है, ये आपका वर, ये वर्ग है तो ये ए हो गया, ठीक है। अब इसका जो परिमाप है, तो वृत्त का परिमाप क्या होता है, टू पाई आर होता है, और वर्ग का परिमाप क्या होता है, भुजा फोर इंटू भुजा, तो फोर ए, ये हो गया। तो ये इतना दिया हुआ है। अब आपको निकालना है वृत्त के क्षेत्रफल उसके वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात। तो वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर अनुपात जो वर्ग का क्षेत्रफल होता है वो होता है भुजा स्क्वायर, भुजा मतलब ए स्क्वायर। तो यहाँ से आपको दिख रहा होगा कि हमें आर अपॉन ए की वैल्यू चाहिए इससे, इसको अगर क्वेश्चन फर्स्ट बनाएं तभी वो सॉल्व हो पाएगा। तो यहाँ से हम आर अपॉन ए निकालेंगे तो आर इधर है, ए इस साइड ले आओ, आर अपॉन ए, ये फोर उधर बच जाएगा, ये टू पाई उसके नीचे आ जाएगा। तो टू से ये कट कर दोगे तो ये आ जाएगा टू अपॉन पाई। तो आर अपॉन ए की वैल्यू क्या निकल के आ गई, टू अपॉन पाई। तो यहाँ पे आपको वैल्यू रख देना है। तो ये पाई है, आर अपॉन ए का होल स्क्वायर दिया है तो आर अपॉन ए मतलब टू अपॉन पाई का होल स्क्वायर, तो पाई इंटू टू का स्क्वायर फोर और पाई का स्क्वायर पाई, तो एक पाई से एक पाई कट जाएगा, तो यहाँ पे फोर पाई यहाँ पे निकल के आ गया, फोर अपॉन पाई। तो रेशियो में निकालना है तो four ratio pi, option number जो डी है इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, यदि बेलन के पार सतह को वर्गाकार बनाया जाए तो उसका जिसका विकर्ण इतना दिया हो तो बेलन का आयतन आपको बताना। अच्छा ये कर लीजिएगा, मैं आपको इसका वो बता रहा हूँ, बेलन का जो आयतन है वो वॉल्यूम we बराबर पाई आर स्क्वायर एच होता है, इसको आप सॉल्व कर लेना, ठीक है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, यदि एक्स की power four nine x cube seven x square पर nine x plus five a square है तो गुणनफल अगर एक्स बराबर ए हो तो आपको नीचे ऑप्शन दिए इनमें से कौन सा सही है। तो एक्स प्लस वन बराबर जीरो मतलब एक्स प्लस वन बराबर जीरो मतलब एक्स की पावर यहाँ पे सॉरी एक्स बराबर यहाँ पे माइनस वन आएगा, तो एक्स के बराबर माइनस वन यहाँ पे आपको वैल्यू रख देनी है। तो एक्स की पावर फोर की जगह पे अगर माइनस वन रखोगे तो ए आए वन आएगा आपका, प्लस में ही आएगा क्योंकि चार घाते हैं। अब नाइन इंटू एक्स की पावर माइनस थ्री में एक्स की पावर थ्री में एक्स की जगह पे माइनस वन रखोगे तो आपका माइनस का यहाँ पे नाइन आ जाएगा, ठीक है। प्लस सेवन एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर मतलब यहाँ पे प्लस का एक आ जाएगा, ठीक है। प्लस नाइन ए और एक्स की जगह पे माइनस वन हो जाएगा, प्लस फाइव ए स्क्वायर हो जाएगा। देखिए ये वन है प्लस माइनस यहाँ पे माइनस का नाइन हो जाएगा, ये प्लस का सेवन आएगा, ये माइनस का नाइन ए हो जाएगा और ये प्लस का फाइव ए स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए फाइव सीरियल से लिख लेता हूँ, फाइव ए स्क्वायर इसको लिखा, फिर इसको लिखते हैं माइनस का नाइन ए। अब देखिए ये प्लस का सात है, ये प्लस का एक है, आठ हो जाएगा और माइनस के नौ में घटेगा तो माइनस का वन बचेगा बराबर जीरो। तो five a square minus nine a minus one equal zero, तो option number A sorry B, five a square minus nine a minus one equal zero इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो ये थे पचास क्वेश्चन का टेस्ट। कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके बताइएगा, और पचास में से आपके कितने सही हो टोटल बताइए, सेक्शन वाइज बताइए कि जीके में पच्चीस में से कितने हुए, साइंस में कितने हुए और मैथ में कितने क्वेश्चन आपके हुए। उनचास में से आप कमेंट करिए, बाकी एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा है वो सॉल्व कर लेना। बाकी ऐसी ही वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट करते रहिएगा, मैं वीडियो लाता रहूँगा।
हमारी Navy MR की और एसएसआर के लिए 5000 क्वेश्चंस की पीडीएफ है, तो जिनका भी एग्जाम है 5000 क्वेश्चंस की पीडीएफ सभी लोग परचेज़ कर लो। सिर्फ 99 रुपये इसका प्राइस है। इससे ज़्यादा मैं कभी लेके नहीं आता हूँ। मैं 1000 क्वेश्चन भी लेके आता हूँ अगर पेड में तो वो भी 99 के, 5000 हैं तो भी 99 के। तो Navy MR के तो गारंटी लेता हूँ कि ये सिर्फ 5000 क्वेश्चन पढ़ लो, पूरा पेपर आपका निकल जाएगा साइंस और जीके का। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा। फिर दूसरा मैं तरीका आपको बता रहा हूँ, पंचानवे उनसठ पच्चीस ग्यारह अट्ठानवे, ये मेरा पर्सनल नंबर है। तो इस नंबर पे गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम सब कुछ करता है। तो 99 से पेमेंट करना है। ये वीडियो आप कभी भी देख रहे हो, एक साल दो साल, कभी भी कितने भी दिन बाद देख रहे हो, सिर्फ आपको 99 पेमेंट कर देना है। और इसी नंबर पे एक व्हाट्सएप अकाउंट है, वहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट भेजना है। तो जो पीडीएफ है आपको ये 5000 क्वेश्चंस की, मैं इसी व्हाट्सएप पे, जिस व्हाट्सएप से आप पेमेंट करवाओगे या फिर किसी और से पेमेंट करके आप अपने व्हाट्सएप से स्क्रीनशॉट भेजिएगा, तो कैसे भी करके आप व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेजिएगा, मैं पीडीएफ आपको भेज दूँगा। ठीक है, बाय।